हेलो एवरीवन, ये The Study Guru और मैं हूं अनिल कुमार। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो CSIR में वैकेंसी निकली है एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की और फाइनेंस एंड अकाउंट ऑफिसर की। एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की वैकेंसी निकली 44 और जो अकाउंट एंड फाइनेंस ऑफिसर की वैकेंसी निकली है 21। तो इसमें हम देखेंगे कि उनका जो एग्ज़ाम किस तरह से होंगे कि दो एग्ज़ाम रहते हैं, एक प्री होगा, एक मेंस होगा, एक इंटरव्यू होगा। तो हम एक एक करके इसमें इसका एग्ज़ाम पैटर्न समझेंगे इस वीडियो में। मेरे पास बहुत बच्चों के मैसेज आ रहे हैं कि एग्ज़ाम पैटर्न नहीं समझ में आ रहा, तो मैं एक बार आपको बता देता हूँ अच्छे से। शुरू करते हैं दोस्तों। ये सबसे पहले हम जो अपेंडिक्स वन में डिस्कस कर रहे हैं वो डिस्कस कर रहे हैं जो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर हैं, जो AO हैं, उनका एग्ज़ाम किस तरह से रहेगा। बेसिकली मैं आपको बता देता हूँ, उनके एग्ज़ाम दो एग्ज़ाम रहेंगे, एक प्री होगा, प्री रहेगा, एक मेंस रहेगा और उसके बाद इंटरव्यू होगा। ठीक है जी। प्री आपका क्वालिफाइंग रहेगा, इंटरव्यू और जो मेंस के मार्क्स पे आपकी मेरिट लिस्ट लगेगी। ठीक है जी। तो टायर वन में जो आपका पहला एग्ज़ाम होगा वो ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम होगा। मल् ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम में आपके 200 नंबर का आपका एग्ज़ाम होगा, तीन घंटे का आपका एग्ज़ाम होगा, 200 क्वेश्चन आएंगे और उसमें ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम होगा। चार पार चार पोर्शन रहेंगे, एक General Knowledge का रहेगा, दूसरा general intelligence and reasoning ability, और थर्ड जो रहेगा सी सेक्शन रहेगा वो अर्थमेटिकल एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी, और फोर्थ जो रहेगा लैंग्वेज कंप्रीहेंशन और हिंदी और इंग्लिश। ये आपके ऊपर है, आप कौन सा चूज करते हो। देखो मैं आपको अब समझा देता हूँ आपका प्री का एग्ज़ाम किस तरह से रहेगा। प्री का जो एग्ज़ाम रहेगा उसमें चार सेक्शन है। चार सेक्शन की अगर हम बात करें तो ए बी सी डी। सबसे पहले आपका General Knowledge, General Knowledge में आपकी जो बेसिक, मैं इसका सिलेबस भी बता दूंगा, इसके जो प्री के General Knowledge में सिलेबस क्या रहेगा वो भी आपको मैं बता दूंगा। ठीक है जी। फिर उसके बाद जो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग है, जिसको हम क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड बोलते हैं, रीजनिंग बोलते हैं, वो पचास क्वेश्चन उसके आएंगे। ठीक है जी। फिर उसके बाद आता arithmetic and numerical ability. Arithmetic and numerical ability में इसमें इसके जो क्वेश्चन रहेंगे वो आपके जो टेंथ लेवल तक के रहेंगे, बेसिक मैथमेटिक्स के रहेंगे। एडवांस मैथमेटिक्स जो SSC में आता है उस तरह का नहीं आएगा। लैंग्वेज आपके ऊपर है, आप हिंदी और इंग्लिश में से कौन सी चूज करते हो कंप्रीहेंशन चूज करने के लिए। ठीक है जी। कंप्रीहेंशन से क्वेश्चन निकालने के लिए, उसकी प्रेसी बनाने के लिए उसमें आप कौन सा चूज करते हो वो आपके ऊपर है। ठीक है जी। इसमें से भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेंगे आपके। फिर एक और इम्पोर्टेंट बात यहाँ पे आती है कि जो यहाँ पे आपकी नेगेटिव जो मार्किंग रहेगी वो वन थर्ड रहेगी। नेगेटिव मार्किंग आपकी वन थर्ड रहेगी। अगर आप इसी को क्वालिफाई करने के बाद आपको मेंस में बुलाया जाएगा। मैं आपको फिर बता देता हूँ, यहाँ पे 200 क्वेश्चन आएंगे, 200 क्वेश्चन में वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग रहेगी, वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग रहेगी। ये इसके ये सिर्फ क्वालिफाइंग पेपर है, इसके नंबर आपके फाइनल सिलेक्शन में नहीं जुड़ेंगे। आपका सिलेक्शन होगा जो मेंस का पेपर होगा और उसके बाद जो इंटरव्यू होगा उसके बेस पे आपका सिलेक्शन होगा। प्री में 200 क्वेश्चन आएंगे, 200 में से आपका जितने, अगर आप जितने गलत करते हो उसका एक क्वेश्चन का वन थर्ड आपका नेगेटिव जाएगा। ठीक है जी।
फिर आपका जो मेंस का पेपर कुछ इस तरह से रहेगा। मेंस में चार पेपर होंगे, चारों हर एक पेपर मेंस में चार पेपर होंगे, हर एक पेपर तीन घंटे का होगा। मेंस में टायर टू जो एग्ज़ाम होगा डिस्क्रिप्टिव एग्ज़ाम होगा। टायर वन जो एग्ज़ाम है, जो प्रीलिम्स का जो एग्ज़ाम है वो ऑब्जेक्टिव है। टायर टू का जो एग्ज़ाम है वो डिस्क्रिप्टिव है। मेरे पास बहुत से बच्चे पूछ रहे थे कि टायर टू का कैसा होगा, टायर वन का कैसा होगा, तो मैं आपको बता देता हूँ टायर टू का जो एग्ज़ाम है वो डिस्क्रिप्टिव होगा, टायर वन का जो एग्ज़ाम है ऑब्जेक्टिव होगा। ठीक है जी। टायर टू के जो एग्जाम में तीन घंटे का पेपर होगा। तीन घंटे में जो पेपर वन है, पेपर वन में आपकी general awareness of development of economic, social and scientific, cultural field, history, geography, जो प्री में जो आपकी जीएस रहती है उस तरह का आपका इसमें आएगा। ठीक है जी। पीएस जो जीएस का जो पेपर वन टू थ्री रहते हैं उन, उनको इन्होंने दो दो पेपर में डिवाइड कर लिया, paper one and paper two. Paper fourth as it is है इसमें, जो अगर आप UPSC का मेंस लिखते हो तो उस टाइम पे पेपर फोर्थ जो होता है एथिक्स, इंटीग्रिटी एंड एप्टीट्यूड का, वो भी इसमें एज इट इज़ पेपर है। अगर आप UPSC की तैयारी करते हो तो ये वाला पेपर आपके लिए बहुत ही बहुत ही सही है तैयारी करने के लिए और सिलेक्शन के लिए। इसका जो सिलेक्शन है वो भी UPSC जैसा है, सैलरी है वो भी UPSC जैसी ही सारी चीज़ें। पेपर जो टू है उसमें आपका कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया आएगा, polity, governance and social justice आएगा। तो ये ये मान के चलते Polity और उससे रिलेटेड जो टॉपिक होते हैं वो सारे इसमें आएंगे। फिर उसके बाद जो आपका पेपर थर्ड है, जो एसे राइटिंग होती है वो आएंगी। एसे राइटिंग के दो पेपर, जो एसे राइटिंग आप UPSC मेंस में लिखते हो, पेपर जो फर्स्ट होता है, मतलब सबसे पहले तो एसे राइटिंग का ही होता है, तो इस उसमें भी दो दो तरह से एसे आते हैं, इसमें भी आपको दो एसे लिखने पड़ेंगे UPSC की तरह ही, ये भी डेढ़ सौ नंबर का। पेपर फोर्थ, इसमें integrity, ethics, integrity and aptitude का रहेगा। टोटल नंबर आपके 600 रहेंगे। 600 में से आपके जितने नंबर आते हैं उसके बेसिस पे आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। इंटरव्यू के लिए कितने बच्चे बुलाएंगे? इंटरव्यू के लिए जितनी वैकेंसी हैं, इंटरव्यू के लिए जितनी वैकेंसी हैं उसके पाँच गुना बच्चे बुलाए जाएंगे। ठीक है जी। तो 220 के आसपास तक बच्चे रहेंगे, 210 220 के आसपास बच्चे इसमें बुलाएंगे, क्योंकि जो लास्ट के नंबर रहता है उस पर बहुत बहुत बच्चे आ जाते हैं। तो अब इसके बाद जो आपका आएगा टायर थर्ड में आपका इंटरव्यू रहेगा। इंटरव्यू क्या रहता है? इंटरव्यू सौ नंबर का रहेगा। आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी 700 में से, 700 में से जितने नंबर आपके आते हैं उसके बेसिस पे आपका सिलेक्शन किया जाएगा। इंटरव्यू भी इन्होंने बहुत अच्छे से डिफाइन किया है कि इंटरव्यू में किस तरह से आपके नंबर मिलेंगे। ये नहीं है कि इंटरव्यू इनका बायस होगा, इंटरव्यू इनका बिल्कुल ट्रू एंड फेयर इंटरव्यू है। ट्रू एंड फेयर इंटरव्यू कैसे है मैं आपको एक बार बता देता हूँ। देखो, सबसे पहले इन्होंने सौ नंबर का जो सौ नंबर का आपका पर्सनैलिटी टेस्ट होगा, इंटरव्यू जो होगा, उसके सौ नंबर इन्होंने डिवाइड कर दिए। किस तरह से डिवाइड कर दिए? पार्ट वन को ए एंड बी में डिवाइड कर दिया। अगर मान लो आपके पास एसेंशियल क्वालिफिकेशन है तो आपको पाँच नंबर मिल जाएंगे। अगर मान लो एसेंशियल क्वालिफिकेशन का मतलब आपके ग्रेजुएशन में फिफ्टी परसेंट से से सिक्सटी के बीच में तो चार नंबर मिलेंगे, सिक्सटी से ज़्यादा है तो आपको पाँच मिल गए मैक्सिमम।
उसके बाद डिजायरेबल क्वालिफिकेशन जैसे मांग रखी, मान लो एमबीए वगैरह है आपके पास और एक्सपीरियंस आपको, तो पाँच नंबर अलग से मिल जाएंगे। तो ये दोनों चीज़ें तो दस, दस नंबर आपके इंटरव्यू में ऐसे जुड़ गए। फिर एक्स्ट्रा कैरिकुलम एक्टिविटी आपने कोई कर रखी है। एक्स्ट्रा कैरिकुलम एक्टिविटी का मतलब क्या है, जैसे मान लो आपने कोई N C C, N S S या फिर स्काउट एंड गाइड या फिर कोई कल्चरल एक्टिविटी कोई इस तरह की कर रखी है, तो आपको पाँच नंबर अलग से मिल जाएंगे। फिर आपको आता है जनरल अवेयरनेस एंड नॉलेज। ये आप जिस जो इंटरव्यू होगा उसमें आ-, आपके AO बनने के लिए जो जो नॉलेज चाहिए कि आप फील्ड में किस तरह से काम करोगे उसको आपको पता है नहीं पता है, उसके आपको दस नंबर मिलेंगे। तो दस न, अ, बीस नंबर का मेन आपका ये मान के चलो, जो प-, आप बीस नंबर में क्या है, डेप्थ ऑफ सब्जेक्ट, जो आप AO बने हुए तो जो आप, अ, एडमिनिस्ट्रेशन किस तरह से करना है, इसके लिए बीस नंबर का आपका डेप्थ में स्टडी रहेगी। पर्सनैलिटी की आप डिजर्व करते हो अकाउंट ऑफिसर बनना या नहीं, पर्सनैलिटी का मतलब ये नहीं कि काला गोरा लंबा पतला कैसा मोटा दिखता कैसा बंदा दिखता, वो नहीं है। यहाँ पर्सनैलिटी का मतलब है कि उसके वे ऑफ टॉकिंग कैसे है, उसकी पर्सन-, पर्सनैलिटी का मतलब क्या है कि वो किस तरह से इंटरव्यू फेस करता है। मान लो कोई बंदा उसके सामने आता है अपना प्रॉब्लम लेके, तो वो किस तरह से उसको फेस करेगा, तो ये यहाँ पे पर्सनैलिटी होती है। ठीक है जी। तो उसके बाद है working knowledge of computer. Computer आज के टाइम पे सबको आता है, छोटा बच्चा अगर पाँच साल का हो तो उसको भी Computer आता है। तो, अ, Computer की नॉलेज चेक करते हैं, Computer की नॉलेज में आपको बेसिक बेसिक पता होना चाहिए, क्योंकि जो, और उसके बाद है aptitude and suitability. Aptitude and suitability का मतलब ये है कि आप फील्ड पे जाओगे, जॉब करने जाओगे, तो जिस जॉब में आप जॉब करना चा-, यहाँ पे जो जॉब करना चाहते हो उसके लिए आप सूटेबल हो या नहीं हो, उस तरह का आपका एप्टीट्यूड है या नहीं है। तो इस तरह से टोटल करके आपके सौ नंबर ब-, इस, सौ नंबर बनते हैं। तो इस सौ में से जितने आपके नंबर बनेंगे और जो आपके मेन में जो नंबर आएंगे उनको जोड़ के आपका फाइनल सिलेक्शन होगा। ये तो हो गया आपका, हमारा हमारी सिलेक्शन की बात हो गई किसकी, ये हो गई हमारी एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की। इसके बाद हम बात करते हैं अकाउंट ऑफिसर की। जो अपेंडिक्स थर्ड है वो क्या बताता है, वो बताता है हमें exam scheme for the post of finance and account officer. अगर फाइनेंस एंड अकाउंट ऑफिसर आप लगते हो तो एग्जाम स्कीम आपकी क्या रहेगी। तो इसमें आपकी जो एग्जाम स्कीम रहेगी, इसमें पहला पेपर तो एज it is जो ऑब्जेक्टिव पेपर आपका, अ, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर का है, यही आपका फाइनेंस एंड अकाउंट ऑफिसर का रहेगा। दो सौ क्वेश्चन आएंगे, मल्टीपल क्वेश्चन रहेंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेंगे, वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग रहेगी। जो सेक्शन ए है उसमें General Knowledge के क्वेश्चन रहेंगे पचास, सेक्शन बी में जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के क्वेश्चन रहेंगे पचास, जन, अ, सेक्शन सी में अर्थमेटिक एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी के क्वेश्चन रहेंगे पचास, और सेक्शन डी में आपके लैंग्वेज कंप्रीहेंशन हिंदी और इंग्लिश में से पचास क्वेश्चन उसके रहेंगे। ठीक है जी। तो इस तरह से आपके वन थर्ड इसमें से जाके जितना आपका स्कोर इसमें रहेगा उसके बेसिस पे आपको मेन के लिए बुलाया जाएगा। मेन के लिए कितने, मेन के लिए कैसे बुलाया जाएगा, ये खाली आपका क्वालिफाइंग टेस्ट है। उसके बाद जो आपका स्कोर होगा इसमें आपके चार पेपर रहेंगे। अब यहाँ पे आपका एथिक्स एंड इंटीग्रिटी का पेपर नहीं रहेगा। इसमें जो पेपर रहेंगे आपके, पहला जो आपका पेपर रहेगा, पहला आपका पेपर रहेगा general awareness, development, economic, social, scientific, cultural, field history, ये सारा पेपर आपका सेम रहेगा दोनों में, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर में भी, अकाउंट ऑफिसर में भी डेढ़ सौ नंबर का। दूसरा पेपर है constitution of India, polity, governance and social justice, ये भी दोनों में सेम रहेगा। पेपर थर्ड है, उसमें आपका एस ए दो थे, यहाँ पे आपके पेपर थर्ड में एस ए एक रहेगा हंड्रेड मार्क्स के, वहाँ पे एस ए दो थे सेवेंटी फाइव सेवेंटी फाइव मार्क्स के। यहाँ पे आपका जो मेन जो पेपर होगा वहाँ पे, यहाँ पे कॉमर्स एंड Economics का हो जाएगा दो सौ नंबर का। वहाँ पे आपके चारों पेपर डेढ़ सौ डेढ़ सौ के नंबर के थे, यहाँ पे आपके लास्ट का जो पेपर है वो दो सौ नंबर का हो जाएगा एथिक्स एंड एप्टीट्यूड की जगह पे, इंटीग्रिटी एंड एप्टीट्यूड की जगह पे। वो क्यों? क्योंकि आप फाइनेंस एंड अकाउंट ऑफिसर बन रहे हो तो आपको अकाउंट एंड Economics की, कॉमर्स की नॉलेज होनी चाहिए। तो ये दो सौ में से आपके जितने नंबर आएंगे उसके बेसिस पे आपको फाइनल इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। अब इंटरव्यू में से आपके जो सौ नंबर आएंगे दोनों को मिला के इनके बेसिस पे आपकी फाइनल मेरिट बनाई जाएगी। <clears throat> इंटरव्यू में इसमें क्या है, इंटरव्यू में सेम एज इट इज इसमें भी वैसे ही है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन के आपको पाँच नंबर मिलेंगे, डिजायरेबल एम बी ए, एम कॉम या फिर सी ए सी एम ए का रखी पाँच नंबर अलग से मिल जाएंगे। एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटी है तो उसके आपको नंबर मिल जाएंगे। डेप्थ नॉलेज जो General Knowledge जो पूछते हैं उनके क्वेश्चन है, डेप्थ नॉलेज सब्जेक्ट की ये कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी की नॉलेज है बीस नंबर उसके, पर्सनैलिटी के बीस नंबर है। वर्किंग नॉलेज Computer पे अगर आपको टैली वगैरह जो आज के एस पी एस एस सैप वगैरह की आज के टाइम पे नॉलेज है नहीं है, उसके आपको बीस नंबर अलग से मिलेंगे। एप्टीट्यूड एंड आप अकाउंट ऑफिसर बनने के आप में एप्टीट्यूड एंड सुटेबिलिटी है या नहीं है उसके उसके पंद्रह नंबर आपको अलग से मिलेंगे। तो कुल मिला के हम बात करते हैं दोनों पेपर का, हमने ये देख लिया कि किस तरह से इसका Selection criteria रहेगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। Thanks, have a nice day.